एवरीवन, जैसा कि आपको Indigo की अभी वीडियो मैंने एक भेजी थी और हाफ पार्ट लेसन का उसमें आपको बताया गया था और लास्ट में हमने एंड किया था कि कैसे Gandhi Ji ने कहा कि the battle of Champaran is won और किस तरह से जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट था, जो सविनय अवज्ञा आंदोलन था, किस तरह से वो सक्सेसफुल रहा, कैसे Gandhi Ji के अगेंस्ट जो केस था उसको ड्रॉप कर दिया गया। अब आगे इसमें देखिएगा क्या होता है कि अब <clears throat> Gandhi Ji वहाँ पर रुक गए और बहुत सारे लॉयर्स भी उनके साथ थे और उन्होंने गवर्नमेंट से ये डिमांड किया कि जो भी इनजस्टिस हो रहा है फार्मर्स के साथ या पीजेंट्स के साथ, तो उसके लिए एक इंक्वायरी बिठाई जाए। तो Gandhi Ji ने वकीलों के साथ मिलकर कम से कम जो दस हज़ार पीजेंट्स थे, जो किसान थे, उनके सबूत इकट्ठे कर लिए, उनकी गवाहियाँ उनकी ले ली, डिपोजिशंस उनके ले लिए और नोट्स तैयार कर लिए और दूसरे जो भी एविडेंसेस थे उनके आधार पर डॉक्यूमेंट्स रेडी कर लिए गए। और पूरा जो इलाका था जहाँ पर Gandhi Ji ये सब काम कर रहे थे, कंडक्ट कर रहे थे, पूरे का पूरा जो इलाका था वो वहाँ पर लोगों की भीड़ से भरा हुआ था। और जो लैंडलॉर्ड्स थे, जो ब्रिटिशर्स थे, जिनके, जिन्होंने ज़मीनें हथियार रखी थी, वो इस चीज़ के लिए प्रोटेस्ट कर रहे थे, विरोध कर रहे थे। उसके बाद जून में Gandhi Ji को बुलावा आया सर एडवर्ड गेट, जो कि वहाँ का लेफ्टिनेंट गवर्नर था, उसने Gandhi Ji को बुलवाया। और Gandhi ने क्या किया, जाने से पहले पहले ही अपने जो भी वकील दोस्त थे उनको समझा दिया कि अगर मैं ना आऊँ, कुछ प्रॉब्लम हो जाए तो तुम्हें क्या करना है। अब Gandhi Ji Gandhi Ji ने लगातार चार इंटरव्यू फेस किए लेफ्टिनेंट गवर्नर के साथ और आखिरकार जो गवर्नर था वो मान गया और उसने एक इंक्वायरी बैठा दी ऑफिशियली। अब जो कमीशन था, जो इंक्वायरी कमीशन बनाया गया, उसमें बहुत सारे लैंडलॉर्ड्स भी थे, गवर्नमेंट ऑफिसर्स भी थे और किसानों की तरफ से एक ही बंदा था जो उनका रिप्रेजेंटेटिव था और वो थे Gandhi Ji. Gandhi Ji चंपारण में सात महीने लगातार रहे और उसके बाद बीच-बीच में वो आते जाते रहे। तो एक मामूली से छोटे से किसान के कहने पर, राजकुमार शुक्ला के कहने पर जो उन्होंने वहाँ पर जाने की तैयारी की थी, पर इस काम में उनकी लाइफ का कम से कम एक साल चला गया। अब जो इंक्वायरी बिठाई गई तो जो सच था वो सामने आ गया। जो प्लांटर्स थे, जो लैंडलॉर्ड्स थे, उनके अगेंस्ट बहुत सारे सबूत इकट्ठे हो गए। और उसके बाद Gandhi Ji ने उन लोगों से कहा कि तुम लोगों ने जो भी पैसा इन किसानों से इलीगली या डिसीटफुली, डिसीटफुली होता है धोखे से जो वसूल किया है, वो वापस करो किसानों को।
और Gandhi Ji ने कहा, मैं पूरा अमाउंट रिफंड करने की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि फिफ्टी परसेंट तुम उन लोगों का माफ़ कर दो, वापस दे दो उनको। तो Gandhi Ji यहाँ पर काफ़ी एडामेंट नज़र आ रहे थे, काफ़ी मतलब अपनी बात पर अड़े हुए नज़र आ रहे थे। तो <clears throat> लैंडलॉर्ड्स को लगा कि Gandhi Ji अब मानेंगे नहीं, तो उन्होंने कहा कि ठीक है, हम फिफ्टी परसेंट नहीं, हम ट्वेंटी फाइव परसेंट किसानों को वापस कर देंगे जो भी उनका पैसा हमने लिया है। और बड़ी हैरानी की ये बात थी कि Gandhi Ji ने पच्चीस परसेंट पर हाँ भर दी। क्यों हाँ भर दी? सब लोग इस बात को सुनकर बड़े हैरान थे कि कहाँ हंड्रेड परसेंट, और फिर Gandhi Ji ने पहले ही पचास परसेंट की डिमांड रखी और अब लास्ट में वो ट्वेंटी फाइव परसेंट रिफंड पर मान गए। तो Gandhi Ji ने मतलब इस बात को समझाया उन्हें, क्या समझाया कि जो अमाउंट है वो इतनी इम्पोर्टेंट नहीं है। इम्पोर्टेंट बात क्या है कि सबसे पहले जो लैंडलॉर्ड्स थे फर्स्ट टाइम वो किसानों के सामने झुके और उन्हें पैसे के साथ साथ उनकी इज्जत भी कम हुई, और जो किसान थे उनके अंदर एक कॉन्फिडेंस डेवलप हुआ और उन्हें लगा कि हाँ, कोई उनका भी रिप्रेजेंटेटिव है, कोई उनकी भी सुनवाई करने वाला है, और इस तरह से उनका जो डर था वो कम हो गया धीरे धीरे। <clears throat> कुछ सालों के बाद जो ब्रिटिश प्लांटर्स थे, जिन्होंने ज़मीन हथिया ली थी भारतीय किसानों से, चंपारण के किसानों से, उन्होंने जो भी ज़मीन थी वो खाली कर दी और जो ज़मीन जिसकी थी वापस किसानों की उस उसके पास आ गई। और इस तरह से शेयर क्रॉपिंग जो वहाँ के लिए एक बहुत बड़ी ही प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन बन गई थी, प्रॉब्लम बन गई थी, वो ख़त्म हो गई। तो ये किसके एफर्ट की वजह से हुआ? Gandhi Ji के एफर्ट्स की वजह से। अब Gandhi Ji ने ये काम तो कर दिया, पर वहाँ पर उन्होंने देखा कि लोगों के हालात पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली और हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू कुछ अच्छे नहीं थे। तो इसके लिए उन्होंने सोचा कि कुछ काम किया जाए। तो पहले तो उन्होंने टीचर्स हायर किए, टीचर्स के लिए अपील की। तो जो स्वयं सेवी होते हैं, जो फ्री ऑफ कॉस्ट काम करते हैं, जिनको वॉलेंटियर्स कहा जाता है, तो कुछ लोग वॉलेंटियर बनकर आए और उन्होंने <clears throat> Gandhi Ji को कहा कि ठीक है, हम पढ़ाने में बच्चों की मदद करेंगे। और Gandhi Ji की जो वाइफ थी वो भी, उन्होंने भी कहा कि ठीक है, मैं भी इस काम में आपका सहयोग दूंगी। तो प्राइमरी स्कूल खोले गए लगभग छः गाँवों में और बच्चों को पढ़ाया गया। और जो कस्तूरबा थी, जो Gandhi Ji की वाइफ थी, वो बच्चों को पढ़ाने के साथ साथ औरतों को उनकी पर्सनल हाइजीन के बारे में भी बताती रहती थी। फिर हेल्थ कंडीशंस की बात आई, वहाँ पर लोगों की हेल्थ कंडीशंस बहुत ही मिजरेबल थी, पिटिएबल थी। तो Gandhi Ji ने एक डॉक्टर को कहा कि वो अपनी सर्विसेज के लिए वॉलंटियर करे, अपनी मर्ज़ी से सेवाएं दे। तो एक हॉस्पिटल वहाँ पर बनाया गया और उसमें तीन मेडिसिन अवेलेबल होती थी, एक कैस्टर ऑयल होता था, एक कुनीन और एक सल्फ़र ऑइंटमेंट। ऑइंटमेंट क्या होता है? मलहम जिसको बोलते हैं, जैसे कोई घाव वगैरह हो जाता है तो एक ट्यूब में जो दवाई होती है जो लगाते हैं, that is ointment.
कोई भी इंसान अगर कोटेड टंग शो करता, कोटेड टंग मीन्स होता है कि आपका जो स्टोमक है वो अपसेट है, तो उसको कैस्टर ऑयल दिया जाता है। कैस्टर ऑयल एक लैक्सेटिव का काम करता है, पेट साफ कर देता है। और किसी को मलेरिया होता था तो उसको कुनीन दी जाती थी, एक टैबलेट होती है ये, और साथ में कैस्टर ऑयल भी दिया जाता था। और अगर किसी को <coughs> स्किन प्रॉब्लम्स होती तो उसको ऑइंटमेंट दी जाती थी और साथ में कैस्टर ऑयल। कहने का मतलब कैस्टर ऑयल साथ में हर बीमारी के लिए दिया जाता था, क्योंकि ये एक फैक्ट है कि जितनी भी हमारी बीमारियां हैं they all start with our stomach. तो अगर आपका स्टोमक ओके है तो you will also be okay. उसके बाद Gandhi Ji ने देखा कि वहाँ जो औरतें थी ना, कपड़े बहुत ही गंदे पहनती थी। तो Gandhi Ji ने कहा अपनी वाइफ से, कस्तूरबा से, कि वो जाकर औरतों से इसके बारे में बात करे। तो जब कस्तूरबा ने उन औरतों को समझाया तो एक औरत ने कस्तूरबा को अपने घर के अंदर ले जाकर दिखाया कि मैंने जो ये साड़ी पहन रखी है सिर्फ इकलौती साड़ी है मेरे पास, अब मैं इसको क्या धोऊं और क्या इसको सुखाऊं। कहने का मतलब बहुत ज़्यादा पावर्टी थी वहाँ पर उस वक्त में। उसके बाद Gandhi Ji हालांकि रह चंपारण में रहे थे, पर वो अपना आश्रम जो कि सेवाग्राम में था उनका महाराष्ट्र में, उसके ऊपर भी पूरा अपनी वॉच बना कर रखते थे, इंस्ट्रक्शंस, मेल्स वगैरह भेजते थे, वहाँ का अकाउंट्स वगैरह भी चेक करते रहते थे। तो ओवरऑल हम ये कह सकते हैं कि जो चंपारण एपिसोड था वो Gandhi Ji की लाइफ में एक टर्निंग पॉइंट था, क्योंकि पूरा एक साल उनकी लाइफ का चला गया और किसानों के लिए उन्होंने काफ़ी अच्छा वहाँ के लोगों के लिए हर पॉइंट ऑफ व्यू से काम किया, चाहे उनकी आ, किस, आ, किसानों वाली समस्या थी, चाहे उनकी हेल्थ पॉइंट थे, चाहे इकोनॉमिक कंडीशंस थी, everything he did for them. पर जब अगर ये कहा जाए कि चंपारण Gandhi Ji ने एक डिसोबे करके कानून को शुरू किया था, ऐसा नहीं था, बल्कि ये लास्ट में जाकर प्रूव हुआ कि उन्होंने इस अपने अटेम्प्ट के ज़रिए बहुत सारे poor peasants की हेल्प की। और ये Gandhi Ji का अपना एक टिपिकल पैटर्न था, नॉन वायलेंस पे वो बिलीव करते थे और वो चाहते थे कि जितने भी ह्यूमन बींग्स हैं उनके साथ वो अपनी लॉयल्टी शो करें। तो हर तरीके से Gandhi Ji ने जो भी काम किया, जिस तरह से भी किया, उन्होंने एक नया फ्री इंडियन तैयार किया और एक ऐसा इंडियन तैयार किया जो अपने पैरों पर खड़ा हो सकता था और इस तरह से उसने इंडिया को फ्री करवाया। एक और एपिसोड यहाँ पर बताया गया है कि जब चंपारण एक्शन चल रहा था तो एक अंग्रेज़ था जिसका नाम चार्ल्स फ्रियर एंड्रयूज था, वो इंग्लिश पैसिफिस्ट था, पैसिफिस्ट होते शांति दूत था, और वो Gandhi Ji का डिवोटेड फॉलोअर बन गया था। तो एक वो Gandhi Ji को एक दिन फेयरवेल बोलने के लिए आया, क्योंकि उसे अब दूर जाना था, फिजी आइलैंड्स पर जाना था। तो Gandhi Ji के जो लॉयर फ्रेंड्स थे उन्होंने सोचा कि एक काम किया जाए कि जो एंड्रयू है ये अंग्रेज़ है, तो इसको अपने साथ चंपारण में रोक लिया जाए ताकि अंग्रेज़ों की जो भी लूपहोल्स है वो उनको बताता रहे। और एंड्रयू भी तैयार था, अगर Gandhi Ji परमिशन देते, अगर Gandhi Ji इस चीज़ के लिए एग्री करते। बट Gandhi Ji ने इस चीज़ को वीमेंटली प्रोटेस्ट किया। वीमेंट क्या होता है? बहुत घोर किसी चीज़ के लिए प्रोटेस्ट करना, विरोध करना। तो उन्होंने अपने दोस्तों को समझाया कि ये हमारी जो लड़ाई है ये बराबरी की लड़ाई नहीं है।
और क्या ये अच्छा रहेगा कि हम एक अंग्रेज़ को अपने साथ मिलाएं या अंग्रेज़ों के अगेंस्ट ही हम लड़ रहे हैं, उसी को अपने साथ लेकर चले, तो ये मुझे ठीक नहीं लगता। हमारा जो हम काम कर रहे हैं नेक काम है और हमें अपने ऊपर रिलाई करना चाहिए। तो इस तरह से उन्होंने अपने दोस्तों को, अपने लोगों को एक सेल्फ रिलायंस का लेसन भी पढ़ाया कि हमेशा अपने ऊपर यकीन रखिएगा, ऑलवेज रिलाई अपॉन योरसेल्व्स। तो इस तरह से Gandhi Ji ने बहुत सारा वहाँ पर काम किया और धीरे धीरे किस तरह से देश को आज़ाद करवाया, ये सब इसके अंदर इंक्लूड है। तो ये जो चंपारण का एपिसोड था, जो Indigo की शेयर क्रॉपिंग डिसअपियर करवाई Gandhi Ji ने वहाँ पर, तो ये सब इस चीज़ का ही पार्ट था। और एक साल उनकी लाइफ का यहाँ पर ख़त्म हो गया, और वो भी सिर्फ एक छोटे से इलिटरेट किसान के कहने पर जब वो गए थे वहाँ पर, उन्होंने कभी सोचा नहीं था कि इतना वक्त वहाँ पर लग जाएगा। कहने का मतलब वहाँ पर जाना उनका सफल रहा और जो किसानों की जो प्रॉब्लम्स थी उनसे Gandhi Ji ने उनको मुक्ति दिलवाई और उनके अंदर एक कॉन्फिडेंस डेवलप किया, उनके अंदर एक सेल्फ रिलायंस उन्होंने बनाया, जिसकी वजह से अब वो अपने सारे काम खुद कर सकते थे। <clears throat> तो इस तरह से फ्री इंडियन का एक उन्होंने वहाँ पर जाकर बिल्ड किया फ्री इंडियन को। तो ये चैप्टर ओवर होता है यहाँ पर। Indigo ये चैप्टर था और दो, दो पार्ट्स में आपको करवा दिया गया है, दो वीडियोस इसकी सेंड कर दी गई है। और ये हम्बली रिक्वेस्टेड है हर स्टूडेंट से जो भी 12th के किसी भी स्ट्रीम का है कि इन वीडियोस को प्रॉपरली आप देखिएगा, क्योंकि अभी जब तक ऑफलाइन क्लासेस आपकी नहीं होती हैं आपको इसी तरह से अपनी स्टडीज़ को कवर करना होगा। तो पांच चैप्टर्स यहाँ पर flamingo के मैंने करवा दिए हैं आपको, सारी वीडियोस आपके पास पहुंच चुकी हैं, आप उनको अच्छे से देखिएगा। अगर कोई प्रॉब्लम है तो यू कैन कॉल मी, आप कमेंट बॉक्स में भी अपनी प्रॉब्लम्स डाल सकते हैं। और इसकी जो भी एक्सरसाइजेज हैं, जो क्वेश्चंस बुक में गिवन है, एनसीईआरटी के आपके पास बुक है, उस बुक में देखिएगा आप, जो लेसन के बीच बीच में जो भी गिवन क्वेश्चंस हैं वो सब आपने अपनी कॉपी में सोल्व करने हैं along with the new words. Hope you guys would like it. Thank you. Have a nice day.